संसद ने सितंबर 1996 में 81 में समविधान समसोधन विधियक पेश कर एक एतिहासिक और क्रांती कारी कदम उठाया है जिसमें लोकसभा में लगभग 181 और राजविधान सभाव में एक तिहाई इस्थानों पर महिलाओं को आरक्षन देना प्रस्तावित है भारती समाज में महिलाईं लगभग 50 पतिसत हैं जो असिक्षा पिछड़ापन रूरी वादिता धार्मिक कट्टता सोशन के कारण समाज जड़ इस्थिती में रहा है जहां समाज सुद्रण होता है वहां व्यक्ति को समाज का डर होता है जिसके कारण समाज में बुराईयां नहीं पनप पाती हैं राज्य को भी ऐसे समाज में कम हस्तक्षेप करना पड़ता है लेकिन भारत में समाज दोस्पूर्ण और कमजोर होता गया है अगर महिलाओं की दैनिय इस्थिती के संदर्भ में हम देखें तो समाज बुराईयों में इतना जकड़ गया है कि वह स्वयम अपनी बुराईयों को दूर करने में सक्षम नहीं हो पा रहा है इस बारे में जहां तक मैं समझता हूं समाज के अंदर सुधार दो तरह से किये जा सकते हैं एक तो समाज स्वयम को बदले या राज वैधानिक रूप से यहां बदलाव लाए यह कितने खेद की बात है कि समाज में व्याप्त इन बुराईयो को दूर करने के लिए हमें कानून बनाने पर रहे हैं दहच पर्था उनमूलन पुत्रियों को संपत्ति में अधिकार और हाल ही में ग्रहनियों को सापताहिक आवकास देने संबंधी आधी इन विधाईक कारियों से भारतिय समाज में विशेश अंतर नहीं हुआ क्यूंकि यह बाते महिलाओं के सामाजिक इस्तर से संबंधित थी जिने समाज और परिवार कार्य रूप में परनित नहीं करना चाहे तो व्यक्तिगत इस्तर पर महिला की इस्थिति इतनी मजबूत नहीं है कि वह इन्हें लागू करवा सके लेकिन राजनीती प्रक्रिया में महिलाओं के अधिक प्रिवेश के लिए यदि समवैधानिक संसोधन किये जाते हैं तो राज्य द्वारा उनका क्रियान वयन होता है तब समाज उससे प्रभावित अवश्य हो जाता है यह बात सहर और गाउं की इस्थानिय संसुथाओं में महिलाओं को दिये गए आरक्षण से संबंदित है लोक सभा और विधान सभा में उनको एक तिहाई आरक्षण देने के लिए समविधान संसोधन विधयक अभी विचारादीन ही है किसी भी नए कदम को उठाने पर आसंकाई भी उठती हैं यदि उन्हें व्यक्त कर दिया जाए तो अच्छा है इससे एक बात यह होगी कि दूसरे पक्ष पर विचार सामने आ जाएंगे दूसरी तरफ 21 सदी के दरवाजे पर खड़ी भारतिय महिलाओं की सक्ता में भागीदारी देने वाले प्रजात तांत्रिक प्रयास के साथ नियाय हो सकेगा इस संबंद में समुचित बौधिक विचार विमर्स बहस चिंतन मंथन के उपरांत जो जन सहमती की इस्थती निर्मित होगी साथ ही उससे भारतिय समाज का स्वरूप भी परिलक्षित होगा अपने भविस्थ के प्रती चिंतित और भैभीत पुरुस सांसदों ने सदन में इस विधेयक के बारे में अपनी संकाएं व्यक्त की हैं देश के बहुत से महिला संगठन इस विशय पर चिंतित हैं अन्य छेत्रों में भी अनेक आसंकाएं व्यक्त की जा रही हैं माननिय कल्याण मल जी जैन और उनके साथी दूसरे तीन विधायक उस दिन इस काम में सरीक हुए थे लेकिन उनके परती मेरे मन में सम्मान की भावना है और मैं व्यक्तिगत रूप से उनका मित्र भी हूँ लेकिन इसके बावजूद मैं उनसे निवेदन करना चाहूंगा और जैसा स्रीमान ने स्वयम कहा कि केवल विशेशा अदिकार का प्रश्न नहीं रह गया है पर विशेशा अदिकार तो बहुत छोटा प्रश्न होता है यह अहम सवाल यह आ गया है और समविधान के प्रती निष्ठा का सवाल आ गया है मेरा ऐसा मानना है और आप भी मानते हैं विधान सभा के सदस्य तभी कहलाते हैं जब वे समविधान के प्रती निष्ठा जाहिर करते हों और यदि वह निष्ठा जो हमने जाहिर की थी अगर उस मर्यादा को हमने तोड़ दिया तो हमारी विधान सभा की सदस्यता अपनी आप ही समाप्त हो जाती है उस दिन जो चर्चा हुई थी उस पर माननिय मुख्यमंत्री जी ने अपनी कोई राय जाहिर नहीं की क्यूंकि उनको अपनी मंसा जाहिर करने में कठिनाई हो रही होगी इस प्रशन पर कोई भी समझधार व्यक्ति सम्विधान के प्रती नीष्ठा रखने वाला प्रजात तंत्र में आस्था रखने वाला इसके सिवाए दूसरी बात नहीं कहेगा माननिय सदस्य की सदस्यता समाप्त हो चुकी है मुख्यमंत्री महोदय को यह कहने में कठिनाई जरूर हो रही होगी इसे हमारे सभी साथी अच्छी तरह से समझ सकते हैं इसलिए उनकी सदस्यता समाप्त कर दी जानी चाहिए स्री मान कई बार मेरे सची वालय में ऐसे पत्र तार और संकल्पों के प्रतियां आदि खूब आती रहती हैं जिन्हें नियमों के अंतरगत याजिकाओं के रूप में सुईकार नहीं किया जा सकता उन्हें अभ्यावेदन ही मान लिया जाता है इन अभ्यावेदनों को समिती के पास भेज कर पेश कर दिया जाता है और समिती उन पर विचार करती है निर्णय करती है अपना मत देती है फिर उनका निराकरण किया जाता है केवल वही सार्व जनेक संसथा संग या व्यक्ति लोग सभा के छेत्रादिकार के अंतरगत आने वाले किसी विशय के संबंद में समिती को अध्भ्यावेदन दे सकते हैं करती है स्टॉप